हलाई व्रीवन मैं धीरे जादव आप सभी का स्वागत करता हूँ हमारे इदुकेशनल प्लैटफॉर्म कॉंपटिशन कम्मुनिटी पर आज हम लोग यहां पर डिसकस करने वाले हैं काउंटिंग आफ फिगर्स का पार्ट टू इससे पहले कि एकर मैं बात करूं तो प्रिव आज यहां पर हम लोग डिसकस करने वाले हैं number of squares related concepts को clear तो चलिए start करते हैं आज का session अगर हम बात करें यहां पर सबसे पहली आकरती जो आपके screen पर दिखाई दे रही है अगर मैं आपसे पूछों इस आकरती में वर्गों की संख्या कितनी है तो clearly आप देख पारें कि यहा कि यहां पर आपको वर्गों की संख्या दिखाई दे रही है लेकिन अगर मैं इसी आकरती को क्या करूं एक line के माध्यम से दो भागों में विभाजित कर देता हूं और यदि मैं अब आपसे पूछू कि यहां पर वर्गों की संख्या कितनी है तो आप मैंसे बहुत सारे ब क्योंकि यहां पर हम बात कर रहे हैं कि इसकी वर्गों की संख्या की और आप जिसको यह काउंट कर रहे हैं यानि कि एक और इसको आप काउंट कर रहे हैं दो और एक complete को आप काउंट कर रहे हैं तीन तो ध्यान दीजिए यहां पर यह जो आपको दिखाई दे रही आकरती एक वर्ग नहीं है यह क्या है एक आयत है यानिकि एक rectangle है और हम यहाँ पर क्या find करना है वर्ग find करना यानिकि यहाँ पर हम बात करेंगे number of squares की clear तो कुछ basic चो यहाँ पर mistake हम करते हैं वर्गों की जब संख्या हम क्या कर रहे होते हैं निकाल रहे होते हैं तो उसके यह भी एक वर्ग हो जाएगा और अगर हम इस पूरे आकृति की बात करें तो यहाँ भी क्या हो जाएगा यानिकि अब मैं यहाँ पर आपसे पूछू वर्गों की संख्या कितनी है तो आप clearly देख सकते हैं यहाँ पर कितने वर्ग आपको बनते हुए दिखाई दे रहे हैं तो 5 आपको यहाँ पर वर्ग बनते हुए दिखाई दे रहे हैं यानिकि अगर मैं बात कूँ number of squares की तो कितने दिखाई दे रहे हैं 5 clear अगली अगर मैं आकृती की बात करूँ और मैं आप आपसे पूछू कि वर्गों की संख्या कितनी है अगर मैं आप आपसे पूछू वर्गों की संख्या कितनी है तो पहले 9 तो यह आपको clearly दिखाई दे रहे हैं यानि कि एक से ले करके 9 तक अब उसके बाद अगर हम यहाँ पे देखें 1, 2, 4 और 5 इसको मिलाओगे तो आपको एक वर्ग बनता हुआ दिखाई देगा फिर 2, 3, 5 और 6 इसको मिलाओगे तो आपको एक वर्ग बनता हुआ दिखाई देगा फिर 4, 5, 7 और 8 को मिलाओगे तो एक वर्ग आपको बनता हुआ दिखाई देगा और पांच, छे, आठ और नौ को मिलाओगे तो एक वर्ग आपको बनता हुआ दिखाई देगा यानि कि यहां पर 9 वर्ग तो आपके ऐसे बनना है यानि कि छोटे वाले फिर 4 वर्ग आपको यह बनते हुए दिखाई दे रहे हैं 9, 4 कितना होगा, 13 हो गया और एक यह पूरा का पूरा complete अगर हम बात करें structure तो यह भी अपने आपने क्या है एक वर्ग है, तो इस प्रकार यहां पर आप देख सकते हैं कि वर्गों की संख्या कितनी है तो 14 आपको यहां पर number of squares देखने को मिल रहे हैं, clear तो क्या हमें exam में इस तरीके से गिंती करना है, तो exam में हमें ऐसे गिनने की बिल्कुल भी अवशक्ता नहीं है exam में हमारा approach क्या होगा, इन questions के लिए इसके बारे में हम लोग यहां पर discuss कर लेते हैं, clear तो देखो exam में आपको क्या करना है, सबसे पहले जब भी आपसे वर्गों की संख्या पूछी जाए और इस प्रकार क्या करती आपको दिखाई दे तो सबसे पहले आपको क्या कर लेना है, आपको number of rows and number of columns देख लेना, अगर यहां पर हम number of columns की बात करें तो 2 और number of rows की बात करें तो कितने 2 तो ऐसे questions में आपको क्या करना है आपको इस तरीके से गिंती नहीं करना है इस वाली आकरती के अगर मैं बात करो number of columns कितने तीन और number of rows कितने तीन यानि कि अगर हम बात करें पंक्तियों और स्तंभू की संख्या की तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि दोनों ही संख्या क्या है बराबर है और जब इस प्रकार से आपको आकरती दिखाई दे तो आपको क्या कर लेना है सबसे बड़ी वाली संख्या से start करना है यानि कि अगर मैं इस आकरती की बात करूँ तो यहाँ पर सबसे बड़ी संख्या क्या है फिर उसके बाद क्या करेंगे अगली जब संख्या भुजाएंगे तो एक मिलेगा और एक का स्क्यार लेंगे और इन सभी को हमें क्या कर देना है जोड़ देना है तो दो का स्क्यार कितना हो जाएगा चार और प्लस एक कर दोगे तो कितना हो जाएगा पांच यानि कि यहाँ पर वर्गों की कुल संख्या की बात करें तो कितनी हो गई पांच इसी प्रकार अगर मैं साकृति की बात करूं तो सबसे बड़ी संख्या यहाँ आपको क्या दिखाई दे रही है तो सबसे बड़ी संख्या से स्टार्ट करना है और कहां तक जाना है एक जाना है और सभी संख्याओं को आपको क्या लेते जाना है वर्ग लेते जाना है तो यहाँ पर आप क्लेरली देखेंगे कि तीन का स्क्वाइर करेंगे तो कितना हो जाएगा 9 हो जाएगा फिर 2 का square करेंगे तो कितना हो जाएगा 4 हो जाएगा और 1 का square करेंगे तो कितना हो जाएगा 1 हो जाएगा इस प्रकार यहां कर मैं पूछू कुल वर्गों की संख्या कितनी हो गई 14 यानि की 14 clear चलिए बात कर ले ते हम लोग और इस तंभो की संख्या यहाँ पर भी आपको क्या देखने को मिल रही है, बराबर मिल रही है, तो हमें क्या करना था, सबसे बड़े नंबर से स्टार्ट करना था, और कहां तक जाना था, एक तक जाना था, और सभी नंबरों का स्क्वाइर करके हमें जोडते चले जाना था जब तक कि हमें एक ना मिल जाए तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो कितना हो जाएगा 16 हो जाएगा फिर प्लस कितना करोगे 9 करोगे फिर प्लस कितना करोगे 4 करोगे और फिर प्लस कितना करोगे 1 करोगे कुल यहां पर अगर हम बात करें वर्गों की संक्षागी तो कितनी मिल जाएगी आपको 30 यानि कि आप इस प्रकार के प्रस्णों को आसानी से हल कर सकते हैं बिना किसी कठिनाई के लेकिन जब आपको यहाँ पे वर्गों और यहाँ पे भी आप देख सकते हैं कि पंक्तियों और इस तंबों की संख्या कितनी दिखाई दे रही है समान दिखाई दे रही है तो आपको यहाँ तक 30 मिले तो केवल और केवल यहाँ पे 5 का square और आपको जोड लेना था तो यहाँ पे आपका अंसर क्या हो जाता 55 हलाकि इसको भी हम लोग आपके निकाल के देख लेकर ने देखिए एक दो तीन चार पांच एक दो तीन चार पांच स्टार्ट कहां से करना था पांच से करना था तो पांच का square करोगे प्लस चार का square करोगे प्लस तीन का square करोगे प्लस दो का square करोगे और प्लस एक का square करोगे तो यह हो जाएगा 25 25 प्लस 16 करोगे तो कितना हो जाएगा तो ये तो बात हो गई जब आपके पंक्तियों और इस्तंभों की संख्या क्या हो जाएगी बराबर हो जाएगी लेकिन अगर मैं बात करूँ जब इनकी संख्या बराबर नहीं होगी तो हमारा अप्रोच क्या होगा इसके बारे में हम लोग बात करेंगे तो इस आकरती में ज देखा कि पंक्तियों और स्तंभों की संख्या बराबर थी और हमारा यहां पर वर्गों की संख्या जो थी वो कितनी निकल गया रही थी तीस, लेकिन जब पंक्किया और स्तंभो की संख्या बराबर नहीं होगी तो हमारा अप्रोच क्या होगा, उसके बारे में हम लोग यहां पर बात कर लेते हैं देखें, अब आप यहां पर clearly देख पारें कि आपके पास rows कितने है, 4 और यहां पर columns कितने है, 5 तो ऐसे cases में आपको क्या कर लेना है, ऐसे case में आपको सबसे बड़े वाले जो row है उसका multiply सबसे बड़े वाले column से कर देना है और कहां तक जाना है जब तक कि आपको किसी में, यानि कि row या फिर column में एक ना मिल जाए तो यहां पर अगर मैं सबसे बड़े row की बात करूँ तो 4 और सबसे बड़े column की बात करूँ तो 5 प्लस उससे छोटे अगर मैं यहां पर row की बात करूँ तो 3 और उससे छोटे मैं column की बात करूँ तो 4 प्लस उससे चोटे अगर मैं यहाँ पर रो की बात करूँ तो दो और उससे चोटे कॉलम की बात करूँ तो तीन प्लस उससे चोटे अगर मैं रो की बात करूँ तो एक और उससे चोटे कॉलम की बात करूँ तो दो तो clearly देख सकते हैं आप कि यहाँ पर आपको एक मिल चुका है अब इसके आगे अपने को कोई भी counting या calculation नहीं करनी है इन सभी को हमें क्या कर लेना है जोड लेना है ऐसा हम क्यों कर रहे हैं इसके बारे मैं यहाँ पर discuss करूँगा आपसे क्लिए जहाँ पर मैं कुल संख्या की बात करूँ तो दो को यहाँ पर हो जाएंगा कितना 20 प्लस 12 प्लस 6 प्लस 2 यानि कि 20 और 12 कितना हो गई आपक का 52 बद्यू internation प्लस दो चालीस यहनि कि अगर मैं बात करूँ यहाँ पर वरभो की कुल संख्यागी तो कितना हो जाएगा 40 और यही आपको क्या हो जाएगा उत्तर हो जाएगा अब कारण भी हम जान लेते हैं यहाँ पर चलिए कारण भी हम लोग यहाँ पर समझने का प्रयास करते हैं तो कारण समझने के लिए मैं क्या करता हूँ यहाप एक आकरती ड्रो कर रहा हूँ अब इस आकरती में अगर हम बात करें वर्गों की संख्या की तो जैसा कि अभी हम लोगों ने देखा में क्या करना था एक, दो, तीन यहाँ पर इस्तंभों की संख्या आपके पास तीन है और यहाँ पर अगर हम बात करें पंक्तियों की संख्या कितिनी है तो 4 है हमने कहा सबसे बड़े इस्तंब को या सबसे बड़े पंक्ति को क्या करना है multiply करना है सबसे बड़े इस्तंब या पंक्ति के साथ में तो यहाँ पर आपके पास number क्या मिल रहा है 4 मिल रहा है सबसे बड़ा number फिर 3 मिल रहा है फिर plus के मन में यह होगा कि सर इसका वाला तो एक छूट जा रहा है यानि कि अर। नंबर क्यों छूट जा रहा है उसके बारे में पर चर्चा कर लेते हैं तो द्यान दीजे अगर यहाँ पर हम गिन के वर्गों की संख्या निकाले है तो जैसा कि यहां अगर माँ बात करो तो चार कियां कितना हो जाएगा बारहो جएगा दोएं कितना हो जाएगा च्छे हो जाएगा टूट करोगे तो कुल और उट कि संख्यान के यहां पे कितवी निकल कि आ रही है guards करते हैं अब हम कारें कहरा समंजने का बात कर लेते हैं तो देखो 12 के बाद ये मिलेगा आपका एक 13 फिर ये मिलेगा एक आपका 14 इसी प्रकार ये मिलेगा एक आपका 15 और फिर ये मिलेगा आपका 16 फिर अगर मैं बात करूँ तो ये मिलेगा एक आपका 17 और फिर अगर मैं बात करूँ तो ये मिलेगा एक आपका 18 तो ये तो 4-4 को मिलाके बनने वाले जो वर्ग हुए अभी तक आपके पास कितने होंगे? 18 हो गए अब हम 9-9 को मिला करके यहां पर वर्गों की संख्या गिनेंगे तो देखो 9-9 को मिला के कौन-कौन से वर्ग बन रहे हैं तो ये हो जाएगा एक आपका 19 और अगर मैं बात करूँ तो ये हो जाएगा आपका 20 क्या इसके अलावा भी कोई वर्ग बन रहा है तो आप मेंसे बहुत साथे बच्चे कहेंगे कि सर सबसे बड़े वाले को तो हमने गिना ही नहीं यानि कि ये जो पूरी की पूरी एक आकरती है इसको तो हम लोगों ने काउंट किया ही नहीं तो ध्यान दीजिए जब भी आपके यहाँ पे पंक्तियों की संख्या और इस्तंभों की संख्या अलग होगी तो जो एक संपूर्ण आकरती बनेगी वह कभी भी एक आपका वर्ग नहीं बनेगी यदि अंदर वाली बनने वाली आकरती सभी के सभी क्या है एक वर्ग है तो कभी भी अगर संख् करती है यहां पूर्ण वर्ग नहीं है क्लियर आपको रीजन समझ में आ गया होगा अब बात कर लेते हैं यहां पर अगली आखरती की कि चलिए अब आप देख पार यहां पर किस प्रकार से अब हमने इसमें एक लाइन ड्रो करी तो इस लाइन लाइन ने कोई भी अत्रिक्त वर्ग यहां पर नहीं बनाया यानि किस लाइन के ड्रो होने से यहां पर किसी भी अत्रिक्त वर्ग का निर्माड होता हुआ हमें दिखाई नहीं दे रहा है यानि कि इन लाइनों के खीचे जाने से वर्गों की संख्या पर कोई भी फर्क यहां पाते हैं कि इन लाइनों के आने से यहाँ पे वर्गों की संख्या में कोई भी परिवर्तन होता हुआ नहीं दिखाई दे रहा है तो कहने का मतलब यह है कि यह अत्रिक्त लाइने जो हैं यह किसी भी तरह से किसी अन्य वर्ग का निर्मार नहीं कर रही है यानि कि यहां पर वर्गों की संख्या में कोई भी परिवर्तन नहीं होगा और अगर हम बात करें यहां पर वर्गों की कुल संख्या की तो अभी भी कितनी हो जाएगी पांच ही रहने वाली है अगर मैं बात करूँ यहां पर अगली आकरती की तो आपको पता है इस आकरती में वर्गों की संख्या कितनी है तो यहाँ पर वर्गों की संख्या में मिल जाएगी 14 यानि की 14 और अगर हम बात करें यहाँ पर जब हम अतरिक्त इस प्रकार से लाइन क्या करते हैं ड्रॉ करते हैं तो इनकी संख्या पर कोई भी पर्क नहीं पड़ता है यहाँ कोई भी परिवर्टन आपको देखने को नहीं मिलता है तो अभी भी अगर मैं बात करें यहाँ पर वर्गों की कुल संख्या की तो अभी भी कितनी रहेगी 14 ही रहने वाली है चलिए बात कर लेते हम लोग यहाँ पर अगली पूछी गई अगरती के बारे में अब हम बात करेंगे जब हम वर्गों के अंदर क्या करेंगे इस प्रकार से आख्रती ड्रॉ कर रहे है चलिए यहाँ पर अगर मैं आपसे पूछू वर्गों की कुल संख्या कितनी है तो ध्यान दीजिए पहले जो हमें आख्रती मिली थी तो यहां आकरती अपने आप में क्या है एक वर्ग है आप क्लिरली देख पार है आकरती अपने आप में क्या है एक वर्ग है तो यह एक अतरिक्त वर्ग आपको बनता हुआ दिखाई दे रहा कि यहां पर 5 प्लस एक करेंगे तो कितना हो जाएगा 6 हो जाएगा यहां पर वर् वर्ग बनते हुए दिखाई दे रहे हैं इत्मीन से यहां पर अगर हम बात करेंगे वर्गों की संख्या की तो वर्गों की संख्या ध्यान दीजिए अगर हम इन दो आकरतियों को सेपरेट करें तो एक आकरति तो आपकी यह हो गई और एक आकरती आपकी ये हो गई इस आकरती से हमें कितने वर्ग मिलेंगे इस आकरती से हमें मिलेंगे पांच वर्ग और इस आकरती से हमें कितने वर्ग मिलेंगे तो इस आकरती से मिलेंगे हमें पांच वर्ग हमने क्या किया है बस हमने इन दोनों ही आकर्कियों को आपस में मिला दिया है कुछ इस प्रकार से तो यहाँ पर आप clearly देख पारें कि अगर हम बात करें वर्गों की कुल संख्या की तो 5 प्लस 5 कितना हो जाएगा यानि कि इस आकर्ती में वर्गों की कुल संख्या कितनी हो जाएगी 10 चली बात कर लेते हैं अगली आकर्ती की तो अगर मैं अगली आकर्ती की बात करूँ तो इस आकर्ती में आप देख पा रहे हैं सबसे पहले हम बात करेंगे इस आकर्ती की इस आकर्ती में अगर हम वर्गों की संख्या की बात करें यानि की जिए जो आपको yellow line ने दिखाई दे रही है इस आकृती मे अगर हम वर्गों की संच्वा की बात करें तो हमें पता यहां पर कितने वर्ग हमें मिलेंगे तो यहां पे मिलेंगे हमें 14 जयने की 14 वर्ग इसके बाद अगर मैं बात करूँ तो केवल अगर हम इस आकरती की बात करें ध्यान लीजिए हम यदि केवल इस आकरती की बात करें तो इस आकरती में हमें मिलेंगे कितने वर्ग पाँच वर्ग और यह चार आपको अतरिक्त वर्ग दिखाई दे रहे हैं इनको भी हमें क्या कर लेना है? एड कर लेना है clear? तो अगर हम यहाँ पर कुल वर्गों की संख्यागी बात करें तो देखे यह होगे आपका कितना 14 यह होगे आपका 5 और यह होगे आपका 4 यानि कि 14 में कितना जोड़ देना अपने को 9 जोड़ देना है तो आपको value कितनी मिल जाएगी 23 यानि कि यहाँ पर हम बात के अगर वर्गों की कुल संख्याकित यहाँ पर आपको कितने वर्ग बनते हुए दिखाई दे रहे हैं तो 23 वर्ग बनते हुए दिखाई दे रहे हैं को किसी वर्ग का निर्मार करते हुए दिखाई नहीं दे रही है इसलिए आपको बिल्कुल भी यहाँ पर परिशान होने की आवशक्ता नहीं है कुल वर्गों की संख्या यहाँ पर कितनी आपको देखने को मिलेगी इस तो हम भी तो हम देख पा रहा है यहाँ फिर क्या करना था मिलस यहाँ घर लेंगे, फिर करना था, प्रॉस करना था, और वन इंटू क्या कर लेंगे, ति इस परकार अगर हम बात करें, यहां पे अभी तक वर्गों की कुल संख्याक, याननि केवाल हम इस आक्रति की बात कर रहे हैं, इसके अंदर जो एडिशनल आपको structure दिखाई दे रहा हम उसकी बात नहीं कर रहे हैं अभी तक मैं केवल इस blue line की बात कर रहा हूँ clear तो यहाँ पर हमें पता है कि वर्गों की कुल संख्या कितनी है तो 12, 6, 18, 2, 20 तो यहाँ तक हमको मिलगा कितने वर्ग 20 अब हम बात करेंगे इस अत्रिक्त बनने वाली आकृति की तो आप clearly देख सकते हैं कि यहाँ जो आकृति है यह अपने आप में क्या है एक वर्ग है और इसको अगर हम यहाँ पर जोड़ लें तो कितना होगा प्लस 1 क्या इसके अलामा भी कोई वर्ग आपको यहाँ पर बनता हुए दिखाई दे रहा है तो ध्यान दीजे यह आकृति भी अपने आप में क्या है एक वर्ग है और यहाँ पर इस प्रकार आपको दो वर्ग बनते हुए दिखाई दे रहे हैं कि चलिए फटाफट से आप लोग बताएंगे इस दी गई आकरती में वर्गों की संख्या कितनी है क्लियर तो सबसे पहले आप जेक पार यहां पर फोर इस्टू फोर का आपको यानिकी अगर हम बात करें नंबर ओफ रोज और नंबर ओफ कॉलम्स यहां पर इक्वल है और ज हो जाएगा 16, 16, 25, 25, 29, 31 तो इस प्रकार से हमें मिल गए कितने वर्ग 30 अब हम बात करेंगे इस अंदर यह जो आपको आकरती दिखाई दे रही है इस आकरती के बारे में तो यह आकरती अपने आपने क्या है एक वर्ग है और इसके साथ-साथ आपको यहां पर चार अत्रि तो वर्ग बनते हुए दिखाई दे रहे हैं तो जब कभी भी आपको confusion हो तो आप इन आकरतियों को अलग-अलग imagine करके अगर आप बनाओगे तो आपके लिए काफी आसान हो जाएगा और यहां पर अगर हम बात करें वर्गों की कुल संख्या की तो एक यह वाली आकरती चोटे यानि की कुल वर्गों की संख्या कितनी हो जाएगी यहां पर प्लस पांच और कर दोगे तो 35 हो जाएगी क्लियर चलिए बात कर लेते हम लोग यहां पर अगली पूछी गई आकरती के बारे में अगली आकरती थोड़ा सा complicated लग सकती है लेकिन मैंने कहा हमें क्या करना है अकरतियों को अलग अलग करके imagine करना है तो पहले मैं इसी में आपको समझाने का प्रयास करता हूँ उसके बाद हम लोग इसको separate बना करके देखेंगे clear तो सबसे पहले इसी में हम समझने का प्रयास करते हैं तो सबसे पहले अगर मैं बात करूँ यहां पर four is to four का आपको figure दिखाई दे रहा है यानि कि one two three four और यहां पर आप दिखेंगे तो one two three four तो हमें पता इस प्रकार हमें वर्गों की संख्या कितनी मिल जाएगी तो इस तो यहां भी आपको four is to four का एक structure बनता हुआ दिखाई दे रहा है यानि कि यहां पर मैं बात करूँ वर्गों की संख्या की तो यहां भी कितने मिल जाएगे हमें 30 वर्ग मिल जाएगी अब इसके अत्रिक अगर हम मैं बात करूँ यहां पर बनने वाले वर्गों की संख्या तो ध्यान दीजिए एक और एक यह दो इसी प्रकार दो यहां पर मिल रहे हैं इसी प्रकार आपको दो यहां पर मिल रहे हैं और इसी प्रकार आपको दो वर्ग यहां पे बनते हुए दिखाई दे रहे हैं तो इस प्रकार से आपको कितने और वर्ग मिल गए तो इस प्रकार से मिल गए आपको आठ अतरिक्त वर्ग और अगर आप ध्यान ने तो, ये आक्रति मिल करके भी क्या करेगी आपके वर्गों का निर्माल करेगी क्योंकि इसको हमने क्या किया था separate separate consider किया ठाश आलाग आलाग करके इसको हमने जोड़ा था तो इस फ्रकार से यहाँ पर आपको 4 और वर्ग बनते हुए दिखाई देंगे यानि कि प्लस 4 और यहां पर हम बात करें तो 60 प्लस 8 यानि कि 60 प्लस 8 करोगे 68 प्लस 4 करोगे तो वर्गों की कुल संक्चा हो जाएगी 72 अब जिन भी बच्चों के यह बात नहीं समझ में आई उनके लिए यहां पर मैं क्या करता हूँ इन आकृतियों को अलग अलग भागों में मैं विभाजित करने वाला हूँ इस आकृति को हमने अलग कर लिया और इस आकृति को हमने अलग कर लिया इस आकृति को हमने ड्रॉ कैसे किया था इसको भी समझ लीजे करना कुछ नहीं था, ये गए, ये गए सब में आपको केवल इस प्रकार से क्रॉस बना देना था कर देगी तो इस प्रकार से क्रॉस बना देना था और ये आकरती आपको बनती वह दिखाई देगी तो इसमें इस प्रकार से क्रॉस लाइने खीचने से पहले अगर मैं बात करूं वर्गों की संख्या कितनी थी तो आपको पता यहां पे वर्गों की संख्या कितनी हो जाएगी तीस हो जाएगी और यदि ये वाला हिस्सा बचा इधर ये वाला हिस्सा बच गया आपका इधर और ये वाला हिस्सा बच गया आपका इधर अगर हम बात करें इन चार हिस्सों में तो इन चार हिस्सों में आपको कितने वर्ग बनते हुए दिखाई दे रहे तो आप क्लेरली देख सकते हैं इन चार हिस अब ध्यान दीजिए यह तो हमने separate separate आकृतियों को क्या किया यहां पर वर्गों की संख्या आकृतियों में से निकाल ली लेकिन अगर आप ध्यान दें तो इन आकृतियों को मर्ज करके यानि कि इन आकृतियों को जोड़ कर भी हमें क्या मिल रहे हैं कुछ वर्ग बनते यह मिल जाएगा आपका square number 3 and this will be square number 4 तो इस प्रकार यहां पर हमें चार अत्रिक्त वर्ग बनते हुए दिखाई दे रहे हैं यानि कि अगर हम बात करें यहां पर वर्गों की कुल संख्या की तो वर्गों की कुल संख्या कितनी हो जाएगी 72 तो I hope कि यहां पर आपको number of squares clear ह हो गए होंगे कि यहां पर दी गई आकरती में वर्गों की कुल संख्या कितनी है तो answer क्या हो जाएगा यहां पर 72 आपको बनाने क्या वशक्ता नहीं बस आपको क्या करना है number of questions की practice करते चलना है बस जो आपको sheet मिल रही आपको वहां पर questions को हल करते चलना है बात कर लेते है हम लोग यहाँ पर अगली पूची गई आकरती की चलिए जब हम क्या करेंगे square के अंदर एक square का निर्मार करेंगे तो जब भी हम इस फिरकार के एक square के अंदर हमारी ये एक आखरती आपको बनती होई दिखाई दे रिखी अब इसके अंदर हम क्या करें केवल और केवल एक square का निर्माड करें यहाँ पर मैं पूछो number of squares कितने है तो आपको पता है यहाँ पर number of squares कितने है पांच अब इसमें हम केवल और केवल क्या करें एक वर्ग इस तरीके से क्या कर दे रहे हैं हम ड्रॉ कर दे रहे हैं तो हमने ड्रॉ कितने वर्ग किया हमने ड्रॉ तो किया एक लेकिन हम बात करें या एक वर्ग कितने अत्रिक्त वर्गों का निर्माड करेगा तो अपने साथ साथ या चार अत्रिक्त वर्गों का क्या करेगा निर्माड करेगा और इस परकार यहाँ पर जो आपके वर्गों की संक्चा हो जाएगी वो कितनी हो जाएगी एक प्लस और इन चार को भी जोड़ दोगे तो कितना हो जाएगा पांच यानि कि यहां पर फाइब प्लस फाइब का कॉंसेप्ट चलेगा जैसे जब हमने तो एक नए ट्रेंगल के आजाने से आप देख रहे थे कि चार अत्रिभुजों का निर्माड हो रहा था एक तो जो ट्रेंगल हम डौक कर रहे थे और तीन अत्रिक तो वह त्रिभुज बना रहा था क्लियर तो यहां पर हम फाइब प्लस फाइब का कॉंसेप्ट फॉलो करने वाले हैं तो इस आकरती में अगर मैं बात करूँ वर्गों की कुल संक्षा की तो पाँच प्लस पाँच करोगे तो कितना हो जाएगा दस इस आकरतीन बात करने तो देखो एक दो तीन यानि कि हापे हमें क्या करना है पांच प्लस पांच प्लस पांच करना है बराबर कितना हो जाएगा पंदरा यानि कि हापे वर्गों की संख्या कितनी हो जाएगी पंद्रा चलिए इस आकर्ति ने आपको बताना है फटाफट कि कितने वर्ग हैं तो देखेंगे कि एक दो तीन चार यानि क्या करना था हमें पांच प्लस पांच प्लस पांच प्लस पराबर कितना 20 यानि कि यहाँ पर वर्गों कि कुल संख्या कितनी हो जाएगी 20 चलिए कुछ अन्य आकर्तियों को भी हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं तो इस प्रकार आप देख सकते हैं यह जो आकर्ति आपको दिखाई दे रहे यानि कि यहाँ पर हमने पहले ही बताएगी जब आप इ तो भी इन लाइनों को ड्रॉ करने से यहाँ पर कोई भी अत्रिक्त वर्ग बनता हुआ में नहीं दिखाई दे रहा है यानि कि अभी भी हम बात करेंगे वर्गों की कुल संख्या की तो कितनी रहेगी 5 प्लस 5 यानि कि 10 ही रहने वाली है यहाँ पर कोई भी आपको चेंज को नहीं मिल रहा है इन लाइनों के आ जाने से क्लियर चलिए यह थोड़ा सा इंट्रेस्टिंग होने वाला है आप लोगों के लिए तो सबसे पहले हम इसाकरती की बात करेंगे कि यहाँ पर वर्गों की कुल संख्या कितनी है तो यहाँ पर कुछ भी आपको मेहनत करने के वह शक्ता नहीं है जो बाते हमने सीखी है अभी तक जो बाते हमने पढ़ी है उन्हीं का यहाँ पर भी आपको क्या करना है यूज करना है तो हमें पता है कि इस अगर हम बात करें एरिया की इस ब्लू आल एरिया की बात करें तो यहाँ पर वर्गों की कुल संख्या कितनी ह तो हमें पता है यहां पर भी वर्गों की संख्या कितनी होगी पांच तो पांच हमने यहां पर निकाल लिए इसके बाद जदी मैं बात करूं इस एरिया की तो यहाँ पर भी अग हम पाएंगे कि वर्गों की कुल संख्या कितनी है तो यहाँ पर भी वर्गों की कुल संख्या कितनी है 5 और at last अगर मैं बात करूं इस एरिया की और यहाँ पर मैं पूछू आपसे वर्गों की कुल संख्या कितनी है तो यहाँ पर आप पाएंगे कि वर्गों की कुल संख्या कितनी है 5 तो इस प्रकार यहाँ पर बनने तो चाहिए कितने वर्ग तो यहाँ पर कुल वर्गों की संख्या की हम बात करें तो बनने तो चाहिए तो कितने 20 लेकिन यहाँ पर कुछ वर्ग ऐसे हैं जिनकी counting दो बार हो रही है और वो वर्ग कौन से हैं तो ध्यान दीजे एक दो और तीन यानि कि ये तीन वर्ग ऐसे हैं जिनकी counting हम क्या कर ले रहे हैं दूबार कर लेरें, तो हमें क्या कर देना है, 20 में से इन तीन वर्गों को घटा देना है, यानि कि यहां पर वर्गों की कुल संक्षा की हम बात करेंगे, तो कितनी हो जाएगी, 17 हो जाएगी यह repeat कब नहीं होते जब इस प्रकार से आपको आखरती दी गई होती तो यहाँ पे आप निकालते 5, यहाँ निकालते 5, यहाँ निकालते 5 और यहाँ निकालते 5 तो प्रत्यक आपको आखरती से 5 5 वर्ग मिलते तो यहाँ पे वर्गों की पुल संख्या कितनी हो जाती बीस हो जाती लेकिन इस दी गई आकरती में आपको तीन वर्गों को क्या कर देना था मैनस कर देना था जो कि क्या थे common element आपको यहां पर बंते वे दिखाई दे रहे थे इसको आप दूसरी तरह से भी समझ सकते हैं देखिए कैसे यहां तक हमने गिना तो कितने मिल गया हमें इस छेत्र से हमें मिल गया कितने पांच अब हम बात करेंगे इस एरिया से इसको मैं color change कर देता हूँ अब हम बात करेंगे इस एरिया से clear तो इस एरिया से देखिए एक ये वाला होगा आपका दो और ये वाला होगा आपका तीन और इन दोनों में जो common को मिला करके एक आकरती बनेगी ये वाली ये हो गया 4 तो यहां कि इसके नीचे जब हम आएंगे तो हमें यहां से तो पहले वाले से तो हमें 5 मिल गए फिर इसके नीचे वाले से हमें मिलेंगे 4 इसके नीचे वाले से हमें मिलेंगे 4 और इसी प्रकार इसके नीचे वाले से मिलेंगे हमें 4 तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 12 और 5 को जोड़ोगे तो कितना हो जाएगा 17 हो जाएगा तो इस प्रकार भी आप इसकी काउंटिंग कर सकते थे तो भी आपको उत्तर कितना मिलता 17 ही देखने को मिलता क्लियर बात कर लेते हैं लोग आप अगली पूछी गई आकरती की तो यहाँ पे बात करूँ वर्गों की कुल संख्या की तो हमें आप पता है दخः यहाँ पे हो गए पांच यहाँ पे हो गए पांच यानिक कितना हो जाएगा 5 और 5 10 10 और 5 15 15 और 5 20 कई 20 और यहाँ पे 5 इस से मिल जाएगा 25 देखो इस परकार से और हम इस बड़े वाले में वर्गों की संख्या निकाल लेता हूं तो हमने का भी जित्ते पे मैंने blue marker चलाया यहाँ पे वर्गों की कुल संख्या कितनी हो गई तो आप clearly देख पार यहाँ पे वर्गों की संख्या कुल कितनी हो गई पाँच अब इसके बाद में जिस पे red color चलाने वाला हूँ तो आपको यहाँ बताना है वर्गों की कुल संख्या कितनी है तो इसमें अगर मैं बात करूँ वर्गों की कुल संख्या की तो कितनी हो गई पाँच इसी प्रकार अब मैं जहाँ पे yellow मार कर चलाने वाला हूँ यहाँ पर आपको पताना है वर्गों की कुल संख्या तो यहाँ पर वर्गों की कुल संख्या कितनी हो गई पांच clear अगर हम यहाँ पर बात करो तो इस एरिया में भी हमें कितने मिल जाएंगे पांच वर्ग मिल जाएंगे इस एरिया में भी हमें कितने मिल जाएंगे पांच वर्ग मिल जाएंगे और इस एरिया में भी हमें कितने मिल जाएंगे पांच वर्ग मिल जाएंगे तो इस प्रकार चार जो मैंने रेड कलर के मारकर से यहां पर हाइलाइट किया है हमें मिल गए 20 square और अगर मैं बात करूं यहां पर yellow color वाले area की तो यहां से भी हमें मिलने वाले हैं कितने 20 square 5 पाँच करके हमें 4 भागों में 20 square मिलने वाले हैं और सबसे पहले जो हमने blue color से highlight किया था वहां से हमें मिलने वाले है 5 तो इस प्रकार आप देख सकते हैं कि वर्गों की कुल संख्या कितनी हो जाएगी तो वर्गों की कुल संख्या आपको यहाँ पे 45 बनती हुई दिखाई देगी 45 कैसे बना तो देखिए रेड कलर वाले से 5 5 करके हमें कितने बार मिले 4 बार मिले 5 प्लस 5 प्लस 5 प्लस 5 यलो कलर वाले से हमें मिले 4 बार 5 प्लस 5 प्लस 5 और ब्लू कलर वाले से जो हमने पहले मिला था वहाँ से मिले हमें 5 तो यानि कि यह होगी आपका 20 यह होगी आपका 20 और यह होगी आपका 5 सब को जोड़ोगे तो कितना हो जाएगा 45 जान की वर्गों की कुल संख्या की हम बात करें हाँ पे तो कितने बन रहे है 45 चलिए इस आकरती में आपको बताना है कि यहाँ पे वर्गों की संख्या कितनी है बताइए सभी लोग चलिए अगर मैं इस एरिया की बात करूँ तो 1, 2, 3, 4, 5, 6 और 1, 2 यानि कि 6 by 2 का यहाँ पे आपको एक आकरती बनती ही दिखाई दे रहे जहाँ पे 6 आपके क्या है रोज है और 2 क्या है कॉलम्स है और इसी प्रकार यहाँ आकरती भी पिल्कुल आपको सिमिलर दिखाई दे रहे जहाँ पे 2 आपके क्या है कॉलम्स और 6 क्या है रोज है यानि कि जितना हम इस एरिया से निकालेंगे वर्गो की संख्या उतना ही हमें कहां से मिलेगा उतना ही हमें इस एरिया से भी मिलने वाला है तो हम किसी एक को क्या कर लेते हैं यहाँ पर common कर लेते हैं तो अगर इसकी में बात करूं तो कितना हो जाएगा 2 into 6 plus 1 into 5 तो यहाँ पर मिल गया 12 यहाँ पर मिल गया 5 17 यानि कि 17 अगर हमें एक हिस्से में मिले तो दूसरे हिस्से में भी हमें कितना मिलेगा 17 मिलेगा तो हमें क्या कर देना था into 2 यानि कि कितना हो गया 34 लेकिन यहां पर ध्यान देत यहां पर कुछ आपका क्या है common area भी बनता हुआ दिखाई दे रहा है और common area कौन सा होगा तो यह वाला होगा तो इस common area के अगर हम बात करें तो common area में वर्गों की संख्या कितनी है तो इस common area में वर्गों की संख्या है 5 तो इसमें से हमें क्या कर देना था 5 को minus कर देना था और इस परकार कर यहां पर वर्गों की कुल संख्या की बात करें तो कितना हो जाएगा 29 यानि कि दी गई आकरती में वर्गों की कुल संख्या कितनी हो जाएगी 29 हो जाएगी clear किसी को कोई doubt चलो फिर से देख लो इसको पटाफट करना क्या था हमें यहाँ पे किसी भी एक area को हमें यहाँ पे consider करना था यहाँ पे वर्गों की संख्या हमें निकाल लेनी थी तो जितनी इस area में वर्गों की संख्या होगी उतनी ही इस area में भी हो जाएगी तो एक में हमें यहाँ पे एक area में हमें वर्गों की संख्या कितनी मिली 17 मिली तो यानि कि दोनों को मिला देंगे तो प्रकार वर्गों की कुल संख्या कितनी हो जाएगी 29 हो जाएगी clear चलिए अब हम लोग यहाँ पर बात करेंगे number of rectangles की यह तो हो गई बात किसकी number of squares की अब हम लोग यहाँ पर देखेंगे number of rectangles तो number of अगर मैं rectangles की बात करूँ तो आकरतियां आपकी लगबग लगबग वैसी ही रहने वाली हैं जैसे की number of squares में आप लोगों ने देखी लेकिन यहाँ पर अगर मैं बात करूँ संख्या की तो संख्या में आपको यहाँ पर अंतर देखने को मिलेगा है यानि कि अगर मैं बात करूँ इस दीग याकृति में number of rectangles की तो देखो number of rectangles यहाँ पर क्या हो जाएंगे जादा हो जाएंगे comparison to number of squares की तो जब हम number of rectangle निकालेंगे यानि कि जब हम क्या निकालेंगे आयतों की संख्या निकालेंगे तो हमें यहाँ पे अप्रोच क्या रखना है इसका shortcut क्या होने वाला है फरक कहां कैसे पड़ता है हर एक बात को हम लोग यहाँ पे detail में discuss करने वाले हैं तो देखो सबसे पहले तो यहाँ पे अगर हम लोग निकालें number of rectangles तो counting करेंगे तो 9 तो यह सीधे-सीधे दिखाई दे रहे हैं 9 के बाद अगर मैं बात करूँ तो सबसे पहले इसका shortcut समझ लो क्या होता है जितने number of rows हैं और जितने number of columns हैं यहाँ पे number of rows की बात करें तो कितना होगा सब को जोड़े तो 6 हो गया number of columns की बात करें तो हो गया 6 इन दोनों को क्या कर देना होता है multiply कर देना होता है और यह हमारा क्या हो जाएगा उत्तर हो जाएगा यहाँ पे number of rectangles की बात करें तो कितना जाएगा 36 अब यह 36 बनेगा कैसे कौन कौन से होंगे तो इसको हम क्या करते हैं टू बाइ टू के एक rectangle में समझ लेते हैं इन शॉड चले ऐसा क्यों होगा रिजन भी हम लोग यहाँ पे जानेंगे तो सबसे पहले तो चार तो आप यहाँ पे देख पार हैं कि आपको square नजर आ रहा है तो सबसे पहली बात जो आपको note करके लिख लेनी है या समझ लेना है वो यह है कि every square can be considered as a rectangle यानि कि प्रतेक वर्ग को आप क्या कर सकते हैं एक आयत के रूप में consider कर सकते हैं या उसको एक आप आयत मान सकते हैं यानि कि अगर हम बात करें square is a special case of a rectangle clear यानि कि आप हर एक square को एक rectangle में consider कर सकते हैं लेकिन हर एक rectangle आपका square हो ऐसा जरूरी नहीं है तो यानि कि यहाँ पे square के संख्या तो आएगी ही आएगी उसके अलावा यहाँ पर हम क्या करेंगे अत्रिक्त जो बनने वाली आप करती हैं उसको हम लोग यहाँ पर गिनेंगे तो हमें पता square से हाँ पर कितने मिल जाएगा हमें 5 अब उसके अलावा जो आखर किया हमें बना रहा हूं उसको आप लोग ध्यान से देखिए तो एक तो हो गया यह कितना हो गया एक और एक हो गया यह जो कि हम क्या करते हैं जब number of squares की बात करते हैं तो हम लोग consider नहीं करते हैं तो यहाँ पर कितना और जोड़ गया दो और जोड़ गया अब इसके अलावा देखिए एक तो हो गया यह और एक हो गया यह तो कितना और जोड़ गया दो और जोड़ गया इसको अगर हम shortcut यानि कि हम इसको इस तरीके से इस approach अगर हम यहाँ पे निकालते तो भी आपको value same मिलती यानि कि 1 प्लस 2 करते तो कितना आता 3 आता और यहाँ पे भी क्या करते एक प्लस 2 करते तो कितना आता 3 आता और दोनों को multiply कर देते तो भी हमें value का में जाती 9 यानि कि 9 तो इस area में अगर हम बात करें number of rectangles की तो कितने हो गए? 9 हो गए, clear? इस area में हम बात करें number of rectangles की तो कितने हो गए? 36 हो गए, तो ध्यान दीजे कई बार आपको question में keval rectangle भी पूछ लेता है, यानिकि यहां के अगर हम बात करें only rectangle यानि केवल उने की संख्या बतानी है जो केवल क्या है Rectangle है यानि कि उन Rectangle को consider नहीं करना है जो कि क्या है एक वर्ग है तो इन में से आप क्या करोगे वर्गों की संख्या को घटा दोगे तो यानि कि यहाँ के अगर मैं पूछू गया है या option इस पर कार्ट से दिया गया है अगर यहां पर आपसे पूछ लिया number of rectangles और आपको विकल्ब दिया है 14, 22, 36 और 28 तो आप क्या करेंगे option जो बड़ी वाली संख्या होगी उसी को mark करेंगे जब अगर आपका only word यहां पर use नहीं किया गया है यानि कि अगर आपको केवल शब्द नहीं दिखाई दे रहा है पूछ लेगा केवल आयतों की संख्या पताईए तब तो आप 22 को mark करेंगे लेकिन केवल शब्द नहीं लिखा हुआ है तब आपका answer क्या हो जाएगा जो बड़ी वाली संख्या है वही हो जाएगा अब किसी ने कहा कि बड़ी वाली संख्या का मतलब क्या तो देखो ऐसा मत करना कि यहां पर 14 दिया है 22 दिया है 36 दिया है 48 दिया है आकरती यही है तो बड़ी वाली संख्या का मतलब इससे नहीं है मेरा कहने का मतलब कि केवल आयतों की संख्या और वर्गो और आयतों की संख्या मिला करके जो यहां पर दो नंबर है उनमें जो बड़ा होगा उसकी में बात कर रहा हूँ clear चलिए इसको हम लोग remove करते हैं देखते हैं अगली आकरती इस आकरती में अगर मैं आपसे पूछो यहाँ पे आयतों की संख्या कितनी है या number of rectangles कितने है तो क्या करना आपको one two three four सबको add कर देना तो कितना हो जाएगा ten in the same way one two three four और सबको add कर दो तो कितना हो जाएगा ten और यहाँ पे अगर हम पूछे number of rectangles कितने हैं तो number of rectangles कितने हो जाएगे hundred और यही आपको क्या हो जाएगा answer हो जाएगा clear चलिए तो यहाँ पे आपने देखा ओलेडी कितने आपको rectangles मिल रहे थे hundred बात कर लेते हम लोग अगली आकृति यानि कि अभी तक तो आपने देखा जब number of rows और number of columns क्या थे equal थे अब हम बात करेंगे जब number of rows और columns equal नहीं होंगे तब यहाँ पे number of rectangles हम लोग कैसे निकालने वाले at इन सबको हम add कर देंगे तो कितना जाएगा पंदरा और छेशे एक्रीन और इन सबकोगेubt करेंगे तो एक दो तीन यानि के छे 21 गूले 6 कर देंगे तो यहाँ पे कितना हो जाएगा बारा और छे यानि कि एक सो चपवीश इस आकरती में आगर हम बात करेंगे rectangle की number of यानि कि हम बात करें गर आयतों की कुल संख्या की या number of rectangles की तो कितने जाएंगे 126 कैसे निकाला हम लोगों ने तो हमने क्या किया number of columns को हमने क्या किया add किया number of rows को हमने add किया और दोनों को आपस में जो value मिली multiply कर दिये तो इस प्रकार हमें value कितनी मिल गई 126 यानि कि इस आकरती में अगर हम बात करें number of rectangles कितने हैं तो कितने जाएंगे 126 चलिए कुछ अन्रे आकरती हो कि हम लोग यहाँ पर बात कर लेते हैं तो देखिए इस प्रकार की आकरती पर बेज हम लोगों ने question देखा थे तो हमें सेम यहाँ पर अप्रोच लगाना है number of rectangles के लिए भी यहाँ पर कोई अलग अप्रोच हमारा होने वाला नहीं है तो यानि कि आपको दो यहाँ पर common parts दिखाई दे रहा निकि इसी प्रकार का दूसरा एक हिस्सा भी आपको और यहाँ पर हो गया एक दो इन दोनों को जोड़ों को तो कितना हो गया तीन इस परकार एक हिस्से में हमें मिलना है कितना 63 तो हमें पता है कि दूसरे हिस्से में भी 63 ही मिलने वाला इस परकार यहाँ पर total number of rectangles की बात करें तो कितने हो गए 126 लेकिन ध्याद दीजे यहाँ पर आपको कुछ common area भी दिखाई दे रहा है और इस common area के अगर मैं बात करूँ तो हमें पता है इस common area में हमें कितने number of rectangles मिलने वाले हैं तो हमें पता है यहाँ पर number of rectangles कितने होंगे 9 होंगे तो इसमें सब 9 को क्या करेंगे घटा देंगे तो value कितनी मिल जाएगी 117 जनकी 117 यहाँ पर आपको total number of rectangles देखने को मिलेंगे clear चलिए बात कर लेते हैं अगली पूछी गई आकरती की अगली यह दिम आकरती की बात करूँ तो ध्यान दीजे यहाँ पर भी आपको एक जैसी दो आकरती हैं दिखाई दे रहे हैं यह दिसकों दो भागों में बाट लें तो तो जितना आपका एक area में होगा number of rectangles उतना ही कहा होगा दूसरे में भी होगा यानि कि हम एक area की बात करें तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे सब को जोड़ लोगे तो value कितनी मिल जाएगी तो value मिल जाएगी हमें 21 और इन दोनों को जोड़ लोगे तो value मिल जाएगी 3 इस प्रकार एक area से हमें यहाँ पर number of rectangles कितने मिल जाएगे 63 तो हमें पता है दूसरे से भी कितने मिलने वाले हमें तो 63 ही मिलने वाले हैं और इस प्रकार यहाँ पर कितने होगे अभी तक total number of rectangles तो 126 लेकिन अगर आप ध्यान दे तो यहाँ पर भी आपको कुछ common area दिखाई दे रहा है यानि कि इस common area में मिलने वाले rectangles को हमने क्या किया है दो बार गिंती कर ली है तो इसको हमें क्या कर लेना यहाँ से घटा लेना और इस प्रकार यहाँ पर भी हमें value कितनी मिल जाएगी 117 जो कि क्या हो जाएगा उत्तर हो जाएगा पूछी गई आकरती के लिए यानि कि यहाँ पर अगर मैं बात करूँ बनने वाले आयतों की कुल संख्यागी तो कितना हो जाएगा 117 यानि कि 117 clear चली बात कर लेता हम लोग यहाँ पर अगली पूछी गई आकरती की जो कि थोड़ा सा आपके लिए क्या interesting भी होने वाला है चली तो क्या यहाँ पर interesting fact है और क्या यहाँ पर complications देखने को मिलती हैं उसके बारे मगर मैं बात करूँ तो in general अगर आप यहाँ पर number of rectangles count करेंगे तो definitely आप यहाँ पर क्या करने वाले हैं mistake करने वाले हैं अगर आपको यहाँ पर तरीका तो 9 मिलेगी clear लेकिन अगर मैं कहूं यहाँ पर मैंने एक क्या कर इस प्रकार से line को draw कर दिया तो यहाँ पर आयतों की जो संख्या है उसमें कितने की वृध्धी होगी तो ध्यान दीजे इसको यदि मैं A मालनू इसको मैं B मालनू इसको मैं C मालनू तो देखिए यहाँ पर आयतों की संख्या में कितने की वृध्धी होगी तो एक तो आपका बढ़ जाएगा कौन सा A यानि कि यह वाला area क्योंकि अभी तक यह counting में नहीं आया था clear इसी प्रकार एक आपका बढ़ जाएगा कौन B यानि कि यह अभी तक counting में नहीं आया था और इसी प्रकार मैं बात करूँ तो एक आपका बढ़ जाएगा B प्लस C यानि कि यह area भी आपका counting में नहीं आया था तो ध्यान दीजिए जब मैंने क्या किया एक line को draw किया जब इस प्रकार से मैंने एक line को draw किया तो कितने अत्रिक्त यहाँ पर आपके आयत बन रहे है तो आपके यहाँ पर एक line को draw करने से एक line को draw करने से आपके तीन आपके अत्रिक्त क्या बन रहे है rectangles बनते हुए आपको दिखाई दे रहे है clear एक line के draw होने से तीन आपके rectangles बनते हुए दिखाई दे रहे है और यदि मैं इसमें दूसरी line यहाँ पर draw करूँ तो जान दीजे अगर मैं इसमें क्या कर देता हूँ दूसरी line draw कर देता हूँ तो यह हमने इसमें क्या करी दूसरी line draw करी और यहाँ हम numbering दे देते है 1,2,3,4 तो देखिए आप यहाँ पर कौन-कौन से अत्रिक rectangle बन रहे हैं जिनको हमने अभी तक counting में consider नहीं किया है तो जहाँ दीजे एक तो हो जाएगा आपका एक जो कि अभी तक गिना नहीं गया था एक clear दूसरे की अगर हम बात करें तो यह दो यह वाला area अभी तक हमने as a rectangle consider नहीं किया था clear अभी तक हमने तीसरे की तो ध्यान दीजे यह वाला area जिसको अभी तक हमने rectangle consider नहीं किया था तीन और हम बात करें चौथे की चलिए तो यह sorry यह नहीं होगा इसको हम अल्रेडि काउंट कर चुके हैं यह वाला यहां से यह वाला clear तो जब हमने क्या किया यहां पर दूसरी línea खींची जैसे हमने यहां पर दूसरी Sullivan की तो आपके अत्रिक इतने rectangles बनते हुए दिखाईS दे रहें तो आपके अत्रिक यहां पर 4 rectangle बनते हुए दिखाईS दे दे रहें इसके बाद आप जितनी लाइने खीचेंगे उससे दो अधिक आपको यहाँ पर rectangle बनते वे दिखाई देंगे यानिकि पहरी लाइन के साथ आपके यहाँ पर तीन नए rectangle बनेगे यानिकि A अलग बनेगा B अलग बनेगा और B और C को मिला देंगे तो अलग बनेगा फिर जैसे हमने यहाँ पर लाइन किची यह हो गया 1 यह हो गया 2 यह हो गया 3 यह हो गया 4 तो ध्यान दीजिए यहाँ पर 1 अपने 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 अलग rectangle बनेगा 2 एक अलग rectangle बनेगा यहाँ पर अगर हम 2 और 3 को मिला दें तो एक अलग rectangle बनेगा clear तो पहली line के साथ 3 दूसरी line के साथ 4 और अगर तीसरी line आ जाती है तो 5 rectangles का निर्माड होता हुग आपको दिखाई देगा clear तो पूछी गई आकरती में हम लोग यहाँ पे जानेंगे कि number of rectangles कितने है या आयतों की संख्या कितनी है तो हमें पता है basically यहाँ पे इन line के खीचे जाने से पहले हम एक आकरती की बात करें यानOn कि हम इस आकरती की बात करें तो हमें पता यहाँ पे number of rectangles कितने मिलेंगे नौ तो हमने गाँ पहली line के सम्हाथ कितने तीन तो पहली लाइन खीचे तो कितनी प्लस तीन तो ध्यान दीज लाइन ऐसी ही होंगी तभी हम उसको consider करेंगे यानि कि यह वाली पहली लाइन किसके लिए है तो यह वाली इस एरिया के लिए पहली ही line consider की जाएगी तो ये वाली line के साथ भी कितने बनेंगे 3 ये वाली line के साथ भी कितने बनेंगे 3 और ये वाली line के साथ भी कितने बनेंगे 3 तो इस प्रकार 12 प्लस 9 करोगे तो 21 यहाँ पे total आपको number of rectangles बनते हुए दिखाई देंगे clear चलिए अगले दी मैं अकृति की बात करूँ तो देखो सबसे पहले तो आपको इस area से कितने मिल जाएंगे सबसे पहले इस area से मिल जाएंगे आपको total number of rectangles ये आयतों की कुल संक्षा कितनी मिल जाएगी 9 अब जैसे ही हमने ये पहली line खीची तो कितना जूला तीन फिर उसके बाद यहां भी हमने पहली line खीची तो कितना जूला तीन यहां पर हमने पहली line खीची तो कितना जूला तीन और यहां पर हमने पहली line खीची तो कितना जूला तीन अब इसके बाद ध्यान दीजे हमने यहाँ पर खीची दूसरी लाइन तो कितना जुड़ेगा 4 और यहाँ पर भी हमने खीची दूसरी लाइन तो कितना जुड़ेगा 4 यानि कि 12 और 21 और प्लस 8 करोगे तो कितना हो जाएगा 29 यहाँ पर अगर हम बात करें बनने वाले आयतों की कुल संख्या की तो कितना हो जाएगा 29 यानि की 29 बात कर लेते हैं अगली हकृति की तो देखिए इस एरिया की अगर हम बात करें तो इस एरिया में अभी तक यहाँ पे खुआ है तो भारा अब हमें पता है कि दूसरी लाइन के साथ 4 नहे रिक्टेंगल्स का निरमार हो रहा है तो इस प्रकार से कितनी आपको दूसरी लाइनने दिखाई दे रहे हैं तो यह हो गया 1 यह हो गया, 2 यह हो गया, 3 और यह हो गया, 4, यानि कि प्रत्यक लाइन 4 नहें रेक्टेंगल का निर्माड़ कर रही है, और इस प्रकार से 4 लाइने दिखाई दे रही है, तो कितना और जोड़ देना था, 16, तो 12 और 16 जोड़ोगे, तो 28, 28, 29, जोड़ोगे, तो 37, यानि कि यहाँ पर अगर हम बात करें, बनने वाले आयतों की कुल संग्चा की, तो कितना हो जाएगा, 37, यानि कि यहाँ पर number of rectangles total कितने बनेंगे, तो 37, that will be your answer for the given figure, clear, चलिए, यह तो बात हो गए, किसकी, वर्गों की ट्रिक, फॉर्मूला, तरीका, कुछ अलग से आपको देखने ही जूरत नहीं, यहाँ पर आप सिंपली क्या कर सकता है, काउंटिंग कर सकते हैं, तो सबसे पहले आपके पास यहाँ पर एक आकरती बनती हुए दिखाई दे रहे हैं, यहाँ अगर हम बात पे दो, तीन, चार, पांच, छे, तो यहाँ पर भी हो गए छे, यहाँ मिला तीन, तो इस प्रकार आप देख सकते हैं, यहाँ पर टोटल नमबर और सरकल कितने बन रहे हैं, तीन और तीन, छे सरकल बनती हुए दिखाई दे रहे हैं, हलाकि इसकी काउंटिंग आप डारेक्ट भी कर सकते थे, डारेक्ट भी आप इसकी काउंटिंग कर सकते थे यानिकि क्लिरली देख पाँने कि एक तो यह हो गया, एक यह हो गया, एक यह हो गया, तीन, फिर यहाँ पर मिल गए दो, पांच, और एक ही मिल गया, छे, नेक्स्ट वाले में अगर हम बात करके रहे हैं, एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस यानि कि यहाँ पर सरकल कितने पांच यहाँ पर बात करें तो एक दो तीन चार पांच छे यानि कि यहाँ पर सरकल कितने तीन और यहाँ पर बात करें तो एक दो तीन चार पांच छे यहाँ पर सरकल कितने तीन यानि कि clearly आप द बताईए कितने आपको total number of circle से दिखाई दे रहे हैं तो चार तो हम बड़े circle देख पारें और अगर हम छोटे circle की बात करें तो mistake कहां करते हैं common वाले को दो बार गिल लेते हैं यानि कि चार आपको बड़े दिखाई देंगे तो फिर आपको प्रत्ते बड़े बड़े वाले में चार चोटे circle है तो 16 और होगे तो 16 चार बीस लेकिन अगर आप ध्यान दे तो यहाँ पर 3 आपको common circle दिखाई दे तो क्या कर लेना था सिंपली 3 को माइनस कर लेना था 3 को कम कर लेना था तो फुल यहां पर रित्तों की संख्या की बात करें तो कितना जाएगा सत्रा आजाएगा कैसे सत्रा आएगा तो देखो एक दो तीन चार चार तो हो गए बड़े वाले चार के बाद पांच छे साथ आठ नौ दस ग्यारा बारा तेरा चौदा फंदा सोला सत्रा जैसे चावब आप वैसे क्या कर सकते हैं इसकी counting या calculation कर सकते हैं अगली अगर हम यहां पर पूछी गई आक्रती की बात करें तो देखे चार तो हो गए आपकी क्या बड़े सरकल और यहां पर प्रतेक बड़े सरकल के अगर हम बात करें तो यहां पर आठ आपको क्या दिखाई दे रहे हैं छोटे सरकल भी दिखाई दे रहे हैं लेकिन आपके हो गए थे बड़े सरकल और 6 हो गए आपी मीडियम साइज वाले तो 26 शे 32 चार 36 यहां पर टूटल आपको सरकल बनते हुए दिखाई देंगे यानि कि वृत्तों की कुल संख्या की बात करें तो कितना हो जागा 36 अब कितना आप fast calculate करते हो यही आपको यहाँ पर देखना है बाकी आप आराम से यहाँ पर calculation कर सकते हैं कोई भी आपको दिक्कत यहाँ पर नहीं होने वाली है तो देखो 4 आपके हो गए यहाँ पर क्या फिर से मैं इसको count करा देता हूँ चार हो गए आपके क्या बड़े सरकल उसके बाद यहाँ पर यह हो गए 8 तो देखो 4 प्लस 8 प्लस यहां पे हो गए 6 प्लस हो गए 6 और प्लस हो गए 6 clear फिर हम बात करेंगे यहां पे 6 आप के हो गए medium वाले circle तो यह 6 प्लस 6 12 प्लस 6, 18 प्लस 6, 24 24 प्लस 8, 32 प्लस 4 36 तो यहां पे अगर हम बात करें वृत्तो की कुल संख्यागी तो कितने हो गए 36 clear तो यह तो हो गई बात किसके number of circles की next class में हम लोग यहां पे क्या करने वाले हैं तो हम लोग आपके exam में पूछे गए प्रश्न जो की किस पर आधारी basically आपको देखने को मिलेंगे number of triangles और number of squares पर based आपको questions देखने को मिलेंगे basically जो आपके exam में पूछे गए in case आपको number of rectangle पर based question देखने को मिलता है जहाँ पर मैं आपको तरीका बता दिया number of circle पर based question मिलता है तो उसको भी आप आसानी से count कर सकते हैं कोई भी कठिनाई आपको नहीं होने वाली है इसके लावा अगर मैं बात करूँ तो number of lines पर based भी question आपको कई बार देखने को मिलते हैं यानि कि यहाँ पर आपसे पूछ लेता है lineों की संख्या कितनी है अलग-अलग आकरतियों के साब से तो इसके भी हम लोग कुछ questions से हाँ पर discuss करेंगे यानि कि basically वहाँ पर आपको अलग से कोई भी आकरति consider करने की ज़रूत नहीं है जो आपने triangle और squares में या फिर number of rectangles के लिए आकरतियां देखी उन्हीं आकरतियों से हम लोग सीखेंगे number of lines को भी count करना और साथी साथ अगले session में हम लोग देखेंगे आपके जो exam में पूछे गए प्रशन है यानि कि अभी तक के जो भी concept आप लोगों ने सीखे उनकी मदद से उनकी help से हम लोग कितना fast क्या करेंगे questions का answer निकालने वाले clear तो आज के लिए तना ही मिलते हैं नेक्ट लास में थैंक यू